हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री के संपूर्ण किताब के चार नंबर वाले और पाँच नंबर वाले प्रश्नों को जानेंगे। और आपको ये पता भी होगा कि जो आपके जो पेपर होता है बोर्ड एग्जाम, उसमें जो चार नंबर वाले प्रश्न होते हैं, देखिए चार नंबर वाले जो प्रश्न होते हैं वो कितने पूछे जाते हैं? चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसका मतलब 16 नंबर यहाँ से, और फिर से पाँच नंबर वाले जो प्रश्न होते हैं वो भी चार ही पूछे जाते हैं, तो यहाँ से 20 नंबर। मतलब क्या हुआ कि चार नंबर वाले प्रश्न और पाँच नंबर वाले प्रश्न को तैयार कर लेते हैं तो आपका कितना हो जाएगा, 36 नंबर यहाँ से केवल मिलने वाला है। तो मैं आपके लिए ये वीडियो खासकर लेकर आया हूँ कि मैं चाहता हूँ कि ये 36 नंबर आपका पहले ही कंफर्म हो जाए। तीन नंबर वाले प्रश्न हमने बहुत ही पहले आपको बता दिया था, नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में या प्लेलिस्ट बना दिया गया है, वहां पे जाकर देख सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज 36 नंबर आपको तैयार करना है। तो ये सभी जो हमने क्वेश्चन लिया है शॉर्ट शॉर्ट में मैंने लिखा हुआ है, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही लंबे तरीके से पूरा विस्तार में करके पूछा जाता है। तो मैं यही कहूँगा एक एक क्वेश्चन को मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा, उसके बाद अपने नोट्स में इसको लिखते हुए चलिएगा, और उसके बाद जब वीडियो समाप्त होगा तो मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछूंगा और उन दोनों का मैं सजेशन भी दूंगा। तो ध्यान से आपको पहले वीडियो को देखना है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने लिखते हैं class twelfth chemistry VVI question 2024 board exam के लिए, और यहाँ पे हमने लिखा है चार और पाँच नंबर वाले प्रश्न। चलिए हम एक एक करके समझते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पे प्रश्न आता है, सबसे पहला प्रश्न जो कि वीवीआई है, ये सभी वीवीआई हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ से अगर आप थोड़ा सा ध्यान से समझ लें तो चार क्वेश्चन यहाँ से और चार क्वेश्चन यहाँ से, मतलब आठ क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। कितने? आठ क्वेश्चन। अब मैं आपको कितना बता रहा हूँ, सत्रह क्वेश्चन बता रहा हूँ, ठीक है। तो आठ दूना कितना होता है, सोलह। मतलब मैं कह रहा हूँ कि दो क्वेश्चन तैयार कीजिए, उसमें से एक क्वेश्चन फिक्स आएगा। तो इससे कम क्या हो सकता है, बहुत ही हम कम बना बता रहे हैं। आप सत्रह क्वेश्चन तैयार कर लीजिए, इसमें से आठ आ ही जाएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मैं कहूँगा कि हल्के में बिल्कुल नहीं लेना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे लिखा गया है प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का व्यंजक, ठीक है। तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का व्यंजक ज्ञात कीजिए, वीवीआई क्वेश्चन है, तो इसको आप तैयार कर लीजिएगा। अब देखिए आप कहेंगे कि सर शून्य कोटि की अभिक्रिया भी तो बहुत इंपॉर्टेंट है ना, तो आपने वो क्यों नहीं बताया? तो देखिए मैं जानता हूं, ठीक है, मुझे लगता है कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया बार बार पूछा गया है, शून्य कोटि की अभिक्रिया भी पूछा गया है, बट मुझे लगता है कि क्लास ट्वेल्थ में जो 2024 बोर्ड एग्जाम है उसमें प्रथम कोटि की अभिक्रिया ही आएगा। तो आप प्रथम कोटि की अभिक्रिया अगर विश्वास है तो तैयार कीजिएगा। अगर और भी आपके पास समय तो अभी बहुत है, ठीक है, उतना भी नहीं है बट अभी भी है, अगर आप चाहें तो तैयार कर सकते हैं शून्य कोटि की अभिक्रिया का भी, वो हमने सब तैयार करा दिया है। तो याद याद रखेंगे प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का व्यंजक ज्ञात कीजिए। और इस पर याद रखेंगे खासकर ये जब भी क्वेश्चन पूछता है इसमें एक न्यूमेरिकल ऐड कर देता है। क्या ऐड कर देता है? न्यूमेरिकल ऐड कर देता है। तो मैं अभी न्यूमेरिकल का भी सेशन स्टार्ट कर दिया हूँ, तो उसका लगभग मैं जानता हूँ कि मैंने चैप्टर वाइज भी कराया हुआ है। उसके साथ साथ हमने एक एक जो भी संपूर्ण किताब से जो इम्पोर्टेंट न्यूमेरिकल है वो सब हम करा रहे हैं, जिसका हमने लगभग दो तीन वीडियो भी बना दिया है। तो आप जाकर न्यूमेरिकल का सेशन भी देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से भी अपनी न्यूमेरिकल को पढ़ाई कर सकते हैं। ठीक है, अगला आता है दूसरा हमारा दूसरा हमारा क्वेश्चन है, ध्यान से समझेंगे। यहाँ पे कहा जा रहा है डाई एथिल ईथर बनाने, मतलब डाई एथिल ईथर के विचरण की विधि और उसके बाद गुण, उपयोग, और इसके साथ साथ मैंने देखा है अभी आज ही मैंने ये सभी आपको नहीं विश्वास होगा तो ये सभी आपके ही बोर्ड एग्जाम में से पूरा छांट कर ये सब निकाला गया है। तो आपके लिए इतना मेहनत किया जाता है, ठीक है ना। तो मैं कहूँगा कि तैयार कर लीजिएगा, ठीक है ना। अगला आता है लुकास परीक्षण। तो ये जो क्वेश्चन पूछा गया था डाई एथिल ईथर के विचरण की विधि, तो उसमें आपका गुण उपयोग के साथ साथ लुकास परीक्षण भी पूछा गया था। तो मैं कहूँगा लुकास परीक्षण भी तैयार कर लीजिएगा। एक और होता है मौलिस परीक्षण, जो कि हमने करा दिया है। लुकास परीक्षण बचा हुआ है, ये भी हम करा देंगे। और ये सभी लगभग टॉपिक है जो हमने करा दिया है, ठीक है। अगला आता है तीसरा जो है एथेनॉल। तो एथेनॉल की औद्योगिक विधि, ठीक है, एथेनॉल की औद्योगिक निर्माण की विधि क्या होता है इसको आपको बताना है। और उसके साथ साथ इसका गुण भी कहा गया है और उपयोग भी पूछा गया है। तो गुण मतलब क्या, भौतिक गुण और रासायनिक गुण, ये सब तैयार करना है। और एक बात याद रखेंगे, एथेनॉल को ही हम एथिल एल्कोहल भी कहते हैं, तो इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। कभी एथेनॉल भी कह सकता है, कभी एथिल एल्कोहल भी कह सकता है, ठीक है। इसके साथ साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि आपके पास थोड़ा सा अच्छा नंबर आप लाना चाहते हैं तो एल, एल्कोहल किसे कहते हैं और इसकी बनाने की विधि और इसका वर्गीकरण जरूर पढ़ लीजिएगा, जिसमें प्रथम प्राथमिक एल्कोहल, द्वितीयक एल्कोहल, तृतीयक एल्कोहल, ये सभी वेरी इंपॉर्टेंट है। वो ज़्यादातर तीन नंबर में पूछे जाते हैं, तो मैंने तो तीन नंबर वाले बता नहीं हूँ, ठीक है, पहले हमने बता दिया है, इस वीडियो में चार और पाँच नंबर वाले बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं कहूँगा उसको भी ध्यान से तैयार कर लीजिएगा, या तीन नंबर और चार नंबर वाले प्रश्नों को देख लीजिएगा। आप लिखेंगे class twelfth chemistry important question, ठीक है, तो आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, उसमें वो भी मिल जाएगा आपको, ठीक है। अगला आता है एथिल एमीन बनाने की प्रयोगशाला विधि। अब एथिल एमीन बनाने की प्रयोगशाला विधि क्या होता है ये आपको बताना है।
और याद रखेंगे कि ये जो एमीन है ना, तो एथिल एमीन तो पूछता ही है, एमीन किसे कहते हैं और एमीन का जो वर्गीकरण किया गया है, जिसे प्राथमिक एमीन, द्वितीयक एमीन, ये ज़्यादातर पूछा गया है। तो प्राथमिक मतलब इसका वर्गीकरण भी आपको पढ़ लेना है, ठीक है। तो ये सभी आपको ध्यान से याद कर लेना है, इसका गुण सब कुछ आपको, इसका भी आपको गुण याद कर लेना है और इसका भी उपयोग, ठीक है। ये कहना नहीं है, इन सभी को आपको जिसका बनाने की विधि कहे उसका गुण और उपयोग आपको तैयार करना है, ठीक है। और यही ज़्यादातर यही इसी टाइप के क्वेश्चन आपके चार नंबर और पाँच नंबर में पूछे जाते हैं। अगला आता है पांचवा कि हेलो एल्केन बनाने की दो सामान्य विधि लिखिए और इसका भी गुण आपको बताना है और उपयोग, ठीक है। तो हेलो एल्केन क्या होता है, इसकी बनाने की विधि। तो देखिए बनाने की विधि कहे या आपसे कह दे विचरण की विधि, दोनों बात एक ही होता है, ठीक है। तो इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। और ये सभी हमने टॉपिक करा दिया है। अगला आता है क्लोरोबेंजीन और एनिलीन से फिनोल बनाने की विधि लिखिए। मतलब इसको क्या पूछा गया, क्लोरोबेंजीन कैसे बनता है ये आपको बनाने की विधि बता देना है। उसके साथ साथ क्लोरोबेंजीन का गुण और उपयोग भी लिखना है। और इसी में एक और क्वेश्चन ऐड कर दिया है कि एनिलीन से फिनॉल बनाना है, किससे, एनिलीन से फिनॉल बनाना है। तो एनिलीन से फिनॉल बनाने की क्या विधि लिखना है, ठीक है। मतलब सिंपल में कहें तो फिनॉल बनाने की विधि भी आपको लिखना है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में आपको दो क्वेश्चन ऐड कर दिया है, तो समझ सकते हैं ये पांच नंबर में आपका ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। अगला आते हैं अब अपने प्रश्न पे, जो है लेंथेनाइड आकुंचन। अब देखिए एक है लेंथेनाइड, लेंथेनॉइड किसे कहते हैं ये भी ज़्यादातर पूछा गया है, और लेंथेनाइड आकुंचन कहे या संकुचन, दोनों बात एक ही है। तो इन सभी को आपको बिल्कुल तैयार कर लेना है। उसके साथ साथ एक्टिनॉइड क्या होता है, ठीक है, एक्टिनॉइड संकुचन क्या होता है ये भी आपको तैयार कर लेना है। संक्रमण तत्व किसे कहते हैं, इसका गुण और उपयोग, ये सब आपको तैयार कर लेना है। क्योंकि ये तीन नंबर वाली जो प्रश्न मैंने अलग से जो इसके अलावा अलग से जो बताया, जैसे संक्रमण तत्व और जो एक्टिनॉइड है, ये सभी तीन नंबर में पूछे गए हैं। तो ये सभी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मेरे दिमाग में है कि ये तीन नंबर में पूछे गए हैं, तो इसलिए मैं कहूँगा कि इन सभी को भी नोट्स में लिख लीजिएगा और आपको इन सभी को तैयार कर लेना है। देख रहे हैं इस पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखने के लिए कह रहा है, संक्षिप्त में कह रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि आप छोटे में लिख दे, चार नंबर में क्वेश्चन पूछा गया है तो आपको पूरा विस्तार करके ही बताना है, ठीक है। अगला आता है कि फिनॉल बनाने की दो विधियां लिखिए।
तो फिनॉल बनाने की विधि क्या होता है, इसका गुण क्या होता है, इसका उपयोग क्या होता है, ये सब आप तैयार कर लेंगे। समझ रहे हैं ना? तो इस प्रकार आप तैयार करेंगे। मैंने इन सभी टॉपिक को पढ़ा दिया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको फिजिक्स और chemistry दोनों का लिंक मिल जाएगा, Hindi का भी मिलेगा, English का भी मिलेगा, फिजिक्स और chemistry दोनों का न्यूमेरिकल का भी मिलेगा, Telegram का भी मिलेगा। तो Telegram लिंक को ज्वाइन कर लीजिएगा। और दूसरी बात, वहाँ से जो भी आप बेसिक टू आई पढ़ाई करना चाहें सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का, तो वहाँ पर फिजिक्स और chemistry दोनों का लिंक है, क्लिक करके आप वहाँ से पढ़ाई कर सकते हैं। ठीक है, सभी वीडियो वहाँ पर मिल जाएंगे। अगला आता है जो है नाइन्थ हमारा क्वेश्चन कि ग्लूकोज की संरचनाओं की विवेचनाएं विस्तार में कीजिए और इसका क्या कीजिए, उपयोग लिखिए। इसका मतलब क्या हुआ कि ग्लूकोज की जो संरचनाएं हैं उसके बारे में पूरा आपको क्या करना है, विवरण देना है, विस्तार में आपको बता देना है। और ग्लूकोज का क्या उपयोग होता है, इसका यूसेस कहाँ होता है, वो भी आपको बताना है। ठीक है, मैं आशा करता हूं समझ गए होंगे। अब देखिए, ये बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि आणविकता और कोटि। तो देखिए, आणविकता और कोटि का कभी परिभाषा कह देता है और कभी-कभी आणविकता और कोटि में अंतर कह देता है। ज़्यादातर आपसे अंतर ही पूछा जाता है। तो आप अंतर जब तैयार करेंगे ना, तो उसी में आपको परिभाषा भी याद हो जाएगा इन दोनों का। तो आणविकता और कोटि में क्या डिफरेंट होता है ये बिल्कुल आप तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, कभी-कभी ऐसे आणविकता ना कहकर कह देगा कि अभिक्रिया की आणविकता और कोटि में अंतर लिखिए, और चार नंबर में पूछता है तो चार आपको अंतर कम से कम बता देना है। अगला आता है ग्लूकोज बनाने की दो विधियों का रासायनिक समीकरण दीजिए। अब ग्लूकोज बनाने की दो विधियों का मतलब ग्लूकोज कैसे बनाया जाता है इसकी दो विधियां आपको लिख देना है और उसके साथ साथ ग्लूकोज का उपयोग भी लिखना है। ये भी किसी बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगला आते हैं जो है वर्नर सिद्धांत। तो वर्नर सिद्धांत कितना इंपॉर्टेंट है आपको पता ही है। अगला आता है जो है कि संयोजकता आबंध सिद्धांत, ये क्लास इलेवेंथ में भी हमने पढ़ा हुआ है, Class 12th में भी हमने पढ़ा हुआ है। ठीक है, उसके बाद देखिए ये पंद्रहवां क्वेश्चन हो गया। चलिए तेरहवां चौदहवां हम नहीं देख रहे हैं तो वो देख ले पहले। देखिए तेरहवां क्वेश्चन है द्रव स्नेही कोलाइड और द्रव विरोधी कोलाइड और इसका भी परिभाषा और अंतर। तो देखिए परिभाषा और अंतर ये दोनों एक साथ ही पूछा गया था। मैं देख लूँ आपको ये जो क्वेश्चन है आ, किधर गया, हम्म ये दोनों क्वेश्चन जो है ना परिभाषा और अंतर दोनों एक साथ ही पूछा गया था। कहा गया था द्रव स्नेही कोलाइड और द्रव विरोधी कोलाइड की परिभाषा सहित अंतर लिखिए। तो आपको अंतर और परिभाषा दोनों आपको तैयार कर लेना है।
ठीक है, अगला आता है जो है चौदहवां हमारा क्वेश्चन कि हेलो एल्कोहल के विचरण की विधि लिखना है, मतलब इसकी जो क्या होता है एल्कोहल बनाने की विधि लिखना है, ठीक है, और उसके साथ साथ इसका गुण और उपयोग भी तैयार कर लेना है। और उसके बाद आते हैं हम सोलहवां हमारा क्वेश्चन है कि प्रोटीन की द्वितीयक संरचना, ये बात आप याद रखेंगे, प्रोटीन की द्वितीयक संरचना से आप क्या समझते हैं, पूरा आपको डीप में एक्सप्लेन कर देना है। ये पांच नंबर में आपका ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। और सोलहवां जो हमारा क्वेश्चन आता, सॉरी सत्रहवां क्वेश्चन जो है एल्डिहाइड बनाने की विधि और इसका गुण और उपयोग भी आपको लिखना है। तो ये सभी क्वेश्चन, इन सभी को हमने पहले ही करा दिया है, बस केवल हमने कुछ टॉपिक है जो नहीं कराया है, जैसे ग्लूकोज जो संबंधित है ग्लूकोज वाला, वो ही हमने केवल नहीं कराया है, उसके अलावा सब हमने करा दिया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में केमिस्ट्री करके लिंक एक दिया गया है, उस पर आप क्लिक करके पढ़ाई करना चाहें तो सभी अभी तक के जो भी हमने केमिस्ट्री में पढ़ाया है सभी वी वी आई क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो वहाँ से पढ़ाई कर सकते हैं फिजिक्स की, केमिस्ट्री का। मैं आशा करता हूँ समझ गए होंगे। यदि ऐसे पढ़ना चाहें तो आप लिख सकते हैं, जैसे आपको पढ़ना है, मान लेते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का व्यंजक, तो आप ऐसे ही लिखिएगा प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का व्यंजक BROTHER SIR, इतना लिख कर आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे वीडियो आपको हमारा मिल जाएगा। मैं आशा करता हूं दोस्तों कि आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिला होगा, ठीक है, जिससे आप अपनी अच्छे से तैयारी कर सकें। तो मैं दो, दो क्वेश्चन आपसे पूछना चाहूँगा। सबसे पहले क्वेश्चन ये, क्या आपको ये सभी क्वेश्चन, जैसे कि अभी दो महीना और बचे हुआ है, तो क्या ये सभी क्वेश्चन आपको तैयार हैं? तैयार हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और नहीं तैयार हैं तो अब आप कैसे तैयार करेंगे? तैयार करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो वैसे आप तैयार कीजिए। अभी से आप पढ़ाई करेंगे तो ये अगर रोजाना दो दो टॉपिक भी तैयार कर लेते हैं तो आठ दिन का ये टॉपिक है, आठ से नौ दिन में आप पूरा टॉपिक ये तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी बात है ना कि आ, अगर आप दस दिन अगर केवल मेहनत कर देते हैं तो आपका छत्तीस नंबर पक्का हो जाएगा सत्तर नंबर में से, ठीक है। मतलब छत्तीस का मतलब कि आधा नंबर तो आपका इसी से फिक्स हो जाएगा। तो बहुत ही अच्छी बात है, तो आप ऐसे ही तैयार कीजिए। मैं यही कहूँगा, वीडियो से हेल्प मिला हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। आ, तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।